नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो आज के इस वीडियो में हम 13 दिसंबर 2022 को SSC CGL के तीसरे शिफ्ट का जो एग्ज़ाम समाप्त हो चुका है, इसमें पूछे गए जीके, जीएस और करंट अफेयर्स के प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करने के साथ अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करिएगा। सारे वीडियो की जो पीडीएफ है वह आपको टेलीग्राम चैनल KV GuruJi के ऊपर मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप लोग सारे शिफ्ट की ई बुक डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए अब इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया कि गृह मंत्री अमित शाह जी के द्वारा किस राज्य में सीमा दर्शन परियोजना की शुरुआत की गई है? तो आपको ध्यान रखना है कि इस सीमा दर्शन परियोजना की शुरुआत हमारे गुजरात राज्य में की गई। तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि गुजरात में जो बनासकांठा जिला है वहाँ पर इसकी शुरुआत की गई है और इसका उद्देश्य है कि गुजरात राज्य में पर्यटन को बढ़ावा दिया जाए, जिससे वहाँ पर नए रोजगार का सृजन हो। अगला प्रश्न पूछा गया कि किस राजवंश के द्वारा पुहार बंदरगाह का उपयोग किया जाता था? तो ये प्रश्न ऑलरेडी आपके डीएसएसबी के एग्जाम में आ चुका है, सेम क्वेश्चन यहाँ पर रिपीट हुआ है। तो पुहार बंदरगाह की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसका यूज आपके चोल साम्राज्य के दौरान किया जाता था। आपको ये भी ध्यान रखना है कि हमारे चोल वंश के एक राजा थे जिनका नाम है राजा करिकल। तो इन्हीं के द्वारा कावेरी नदी के किनारे तमिलनाडु में पुहार शहर की स्थापना की गई थी और वहीं पर इस बंदरगाह का निर्माण श्रीलंका से मंगाए गए आपके मजदूरों की सहायता से किया गया था। बाकी चोल डायनेस्टी की अगर हम लोग बात करते हैं तो विजयालय के द्वारा इस राजवंश की स्थापना किया गया था। अगला प्रश्न पूछा गया कि अब्दुल करीम खान और अब्दुल वाहिद खान किस संगीत घराने से संबंधित हैं या फिर इन्होंने किस संगीत घराने की स्थापना की थी? तो ध्यान रखिएगा, जो आपके उत्तर प्रदेश का किराना घराना, जिसे हम लोग कैराना घराना के नाम से जानते हैं, उसकी स्थापना इन्हीं दो भाइयों के द्वारा की गई थी। तो ध्यान आपको ये रखना है कि उस्ताद अब्दुल करीम खान और अब्दुल वाहिद खान ये दोनों आपके कज़न ब्रदर थे और इन्हीं के द्वारा हमारे भारतीय शास्त्रीय संगीत के कैराना घराने की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न पूछा गया कि महाराष्ट्र की सरकार के द्वारा पिछले साल किस पर्पस से होप एक्सप्रेस की शुरुआत की गई? ऑलरेडी ये प्रश्न कई एग्जाम में आ चुका है, तो आपको ध्यान रखना है कि कैंसर की रोकथाम के लिए महाराष्ट्र की सरकार के द्वारा पिछले साल होप एक्सप्रेस की शुरुआत किया गया था।
अगला प्रश्न पूछा गया कि चक्रवात को फिलीपींस में क्या कहा जाता है। अब देखिए, फिलीपींस की बात हो, जापान की बात हो या फिर हमारे सारे पश्चिमी प्रशांत महासागर के देश की बात हो, वहाँ पर जो भी हमारे साइक्लोन होते हैं उन्हें हम लोग टाइफून के नाम से जानते हैं। किस नाम से? टाइफून के नाम से इन साइक्लोन को जाना जाता है। जैसे अगर हम लोग अमेरिका की बात करते हैं, मुख्य रूप से जो आपका कैरेबियन द्वीप समूह है वहाँ पे जब कोई साइक्लोन जनरेट होता है तो उसे हम लोग हरिकेन के नाम से जानते हैं। किस नाम से? हरिकेन के नाम से जाना जाता है। और अगर हम लोग बात करते हैं आपके ऑस्ट्रेलिया के पश्चिमी हिस्से की, तो यहाँ पर जो हमारे साइक्लोन होते हैं उन्हें हम लोग बिली बिली के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि किस भारतीय शहर में पहले स्टील स्लैग रोड का निर्माण किया गया था? तो ध्यान रखेंगे, ये जो हमारे देश का पहला स्टील स्लैग रोड है इसका निर्माण किया गया है सूरत में। तो सी एस I R, NITI Aayog, हमारे यहाँ का जो इस्पात मंत्रालय है, इन सभी के सहयोग से इस रोड का निर्माण किया गया है। और आपको ये ध्यान रखना है कि हमारे इस्पात मंत्री रामचंद्र प्रसाद सिंह जी के द्वारा इस आपके स्टील स्लैग रोड का उद्घाटन किया गया। अगला प्रश्न पूछा गया कि वर्ष बारह से लेकर के बारह तक दिल्ली सल्तनत के ऊपर किसका शासन था? तो ध्यान रखिएगा, दिल्ली सल्तनत के ऊपर शासन था गयासुद्दीन बलबन का। आपको ये भी ध्यान रखना है कि 1246 से छियासठ तक जब आपके नासिरुद्दीन महमूद शासक थे तो उस समय गयासुद्दीन बलबन उनका प्रधानमंत्री था। तो आप कह सकते हैं कि 20 साल वहां से और लगभग 20 साल यहां पर गयासुद्दीन बलबन ने शासन किया था। बलबन के बारे में आपको ये भी ध्यान रखना है कि इसने खुद के लिए जिल्ले इलाही शब्द का प्रयोग किया था और ये जो इसके राज का शासन था उसे नियाबत खुदाई के रूप में मानता था, यानी कि स्वयं को ईश्वर के प्रतिनिधि के रूप में लोगों के सामने प्रदर्शित करता था। अगला प्रश्न पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा हमारा फंडामेंटल राइट नहीं है? तो अनुच्छेद 12 से 35 के बीच में आपको फंडामेंटल राइट देखने को मिलेंगे। ऑप्शन में आपको एक राइट टू प्रॉपर्टी था, जिसके बारे में आप सभी को पता होगा कि चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा आर्टिकल 19 के एफ और 31 से इसको हटा करके एक विधिक अधिकार बना दिया गया 300 ए के अंतर्गत। तो ध्यान रखिएगा, संपत्ति का जो अधिकार है ये 1978 के बाद आपका मौलिक अधिकार नहीं रहा है। अगला प्रश्न पूछा गया था कि एक तरफ हमारे एलिमेंट थे और दूसरी तरफ उनके समूह के नाम थे और इन्हें आपको सुमेलित करना था। जैसे दिया गया था हीलियम, तो हीलियम के बारे में आपको पता होगा ये शून्य समूह या हमारे अक्रिय गैस समूह का हिस्सा है।
इसी प्रकार से सोडियम था तो सोडियम आपका एल्कली मेटल है या फिर क्षारीय धातु समूह का हिस्सा है। मैग्नीशियम की बात करें तो एल्कली अर्थ मेटल या फिर क्षारीय मृदा धातु समूह का यह एक एलिमेंट है। अगला प्रश्न पूछा गया कि चौसा का युद्ध हुमायूं और किसके बीच लड़ा गया था? तो कल ही मैंने आपको बताया था चौसा और कन्नौज के युद्ध के बारे में। कल प्रश्न पूछा गया था कि शेर शाह सूरी ने कब से कब तक शासन किया था, तो मैंने आपको बताया था कि पंद्रह सौ उनतालीस में चौसा के युद्ध में हुमायूं को हराता है शेर शाह सूरी और उसके बाद पंद्रह सौ चालीस में बिलीग्राम या फिर कन्नौज के युद्ध में भी इनको हराता है और फिर शेर शाह सूरी आपके दिल्ली का राजा बनता है। तो चौसा का युद्ध शेर शाह सूरी और हुमायूं के बीच में लड़ा गया था। अगला प्रश्न पूछा गया कि जुलाई उन्नीस सौ अड़सठ में हरित क्रांति पर किसके द्वारा विशेष डाक टिकट जारी किया गया? आप सभी को पता होगा ये वही पीरियड है जब हमारे देश में हरित क्रांति की शुरुआत हुई थी और मैंने आपको कई बार बताया था कि ये जो आपका ग्रीन रेवोल्यूशन है सबसे पहले इसके अंतर्गत हमारे गेहूं के उत्पादन पर फोकस किया गया था। तो इसीलिए ये जो विशेष डाक टिकट है वो आपके व्हीट रेवोल्यूशन के नाम से जारी किया गया था, यानी कि गेहूं क्रांति के नाम से एक विशेष डाक टिकट हमारी पीएम इंदिरा गांधी जी ने उस समय जारी किया था। अगला प्रश्न पूछा गया कि भारत में पहली जनगणना कब हुई थी? तो बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है। भारत की जो पहली जनगणना है वो अठारह सौ बहत्तर में लॉर्ड मेयो के समय में हुई थी। लेकिन अगर हम लोग भारत की पहली नियमित जनगणना की बात करते हैं तो वो आपके अठारह सौ इक्यासी में लॉर्ड रिपन के समय में हुआ था। इसके अलावा आपको ये भी ध्यान रखना है कि हमारे भारत की जो पहली सामाजिक, आर्थिक और जातिगत जनगणना है वो आपके उन्नीस सौ इकतीस में कंडक्ट करवाई गई थी। तो ये तीनों प्रश्न आपसे परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, इन सभी के बारे में आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न पूछा गया कि निम्न में से क्या हमारे हाईकोर्ट का अधिकार क्षेत्र नहीं है? तो हाईकोर्ट के अगर आप लोगों ने अधिकार क्षेत्र के बारे में पढ़ा होगा तो इसका उत्तर आप लोग दे सकते थे। फिलहाल अगर हम लोग हाईकोर्ट के अधिकार क्षेत्रों की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको प्रारंभिक क्षेत्राधिकार, अपीलीय क्षेत्राधिकार, अंतरण संबंधी क्षेत्राधिकार, प्रशासकीय क्षेत्राधिकार, लेख जारी करने का अधिकार, अभिलेख न्यायालय, ये सारे हमारे हाईकोर्ट के अधिकार हैं। ऑप्शन में शायद एक दिया गया था राष्ट्रपति को परामर्श देना, तो आप सभी को ये पता होना चाहिए कि राष्ट्रपति को परामर्श देने का जो अधिकार क्षेत्र है वो हमारे सुप्रीम कोर्ट के पास में है।
अगला प्रश्न पूछा गया कि जनवरी 2022 में किस डांसर को राष्ट्रीय नृत्य शिरोमणि अवार्ड से सम्मानित किया गया? अब यहाँ पर आप ध्यान रखिएगा, देखिए अगर राष्ट्रीय नृत्य शिरोमणि अवार्ड से प्रश्न पूछा गया होगा तो इसका उत्तर हो जाएगा अपर्णा सतीसन। ये हमारे कुचिपुड़ी की एक बहुत ही फेमस डांसर हैं और इनको 2022 में राष्ट्रीय नृत्य शिरोमणि अवार्ड से सम्मानित किया गया। वहीं पर कुछ लोगों ने बताया कि शिरोमणि अवार्ड पूछा गया था, तो ध्यान रखिएगा ये जो शिरोमणि अवार्ड है ये जुलाई में आपके दिया गया है मिसेल पूनावाला को। तो शिरोमणि अवार्ड अलग है और राष्ट्रीय नृत्य शिरोमणि अवार्ड अलग है। अगर ये पूछा गया होगा तो अपर्णा सतीसन कुचिपुड़ी वाली, अगर शिरोमणि अवार्ड पूछा गया होगा तो ये मिला है मिसेल पूनावाला को। अगला प्रश्न पूछा गया कि पृथ्वी पर छोटी बड़ी मिलाकर कुल कितनी टेक्टोनिक प्लेट है। अब ध्यान रखिएगा कि हमारे पृथ्वी पर सात आपकी बड़ी प्लेट हैं, तो ये तो आपको सभी जगह देखने को मिल जाएंगी, यानी कि सारे जगह जब आप पढ़ेंगे तो सात बड़ी प्लेट के बारे में ही पढ़ेंगे। लेकिन छोटी प्लेटों की जो संख्या है वो आपके फिक्स नहीं है, कहीं पर आप आठ पढ़ेंगे, कहीं चौदह पढ़ेंगे, कहीं पर आप लोग सौ पढ़ेंगे। तो नीचे कमेंट में बताइएगा कि ऑप्शन फिलहाल के लिए क्या थे। दो उत्तर जो सबसे यहाँ पर सही माने जाते हैं कि सात बड़ी और चौदह छोटी प्लेटें हैं, या फिर सात बड़ी और आठ हमारी छोटी प्लेट है। तो नीचे कमेंट में बताइएगा कि किस प्रकार के ऑप्शन यहाँ पर दिए गए थे। अगला प्रश्न पूछा गया कि जो हमारा पहला राष्ट्रमंडल खेल है, यानी कि पहले कॉमनवेल्थ खेल जो हैं, उनका आयोजन किस देश में किया गया था? तो कनाडा का जो हैमिल्टन शहर है वहाँ पर वर्ष 1930 में पहले राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन किया गया था। आपको ये भी ध्यान रखना है कि टोटल इसमें हमारे छः स्पोर्ट इवेंट हुए थे, छः खेलों के 59 स्पोर्ट्स इवेंट यहाँ पर हुए थे और 400 खिलाड़ियों ने इसमें हिस्सा लिया था। बाकी इस साल का जो राष्ट्रमंडल खेल है वो आपके इंग्लैंड के बर्मिंघम में हुआ। 2026 वाला जो राष्ट्रमंडल खेल है वो आपके ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया प्रांत में आयोजित किया जाना है। अगला प्रश्न ये शायद पूछा गया था या नहीं पूछा गया था कि नवाब वाजिद अली शाह द्वारा शाह किस संगीत घराने से संबंधित हैं? तो आपको ध्यान रखना है कि ये हमारे लखनऊ घराने से संबंधित थे। आपको ये भी पता होना चाहिए कि जो हमारे संगीत की ठुमरी विधा है, इस विधा के जन्मदाता भी नवाब वाजिद अली शाह साहब ही माने जाते हैं। तो इस प्रकार से तीसरी शिफ्ट में जो भी प्रश्न प्राप्त हुए थे उन प्रश्नों को हमने डिस्कस कर लिया है। इसके अलावा भी अगर आपके कुछ प्रश्न हैं जो कि आपको याद हैं तो नीचे कमेंट में आप लोग बता सकते हैं। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।